इस लगर निगम के बरेली अध्यक शक्राइब अध्यक शक्राइब रिच्ट अद्यूर को पार समध्य है उनके उट से क्याओ नपत्र मुद्रा यह और यह नीचे एक नाम और है भी यह देशेंगी उनके वर से क्यान पत्र मुत्रा है सबीकों पुलाम है नमस्कार है यह यार की तुम ने पुद्धियं की कभाई है यह देसे की हंपी मोटी करप बहुत बढूत करता है इसी कभाई है आगा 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 आई एक कट्पीस के ओर सागी दादा जी एक पुराना एक नया रखते हैं तो बस यही विचार मैंने भी थोड़ा सापका कैच करिया एक धुनबजी कभाई जोर फोर से तानसे जो नजर से मिलाई मजा गया और तेरे रश के कबर तेरी पहरी बजन जो नजर से मिलाई मजा नी ऐसी पूरी चैन है का गया तेरी खानी जो नरके मजा गया तेरी खानी जो नजर से मिलाई मजा 21 मुदायना श्री गंगा सिंग्यादो जी मडी नाथ परेणी के निवासी में सार सभन्दवाद है आशिता की कामना है और ये 22 मुदायना श्री जन बहादूर मौरे जी कर्मचारी नगर निगंबरेदी कर्मचारी है सार सभन्दवाद है आशिवाद की कामना है ये तो तर्ज नहीं मर्ज पिएगा माजी निगे सोना तालो जाए एक समय की बात है महाभारत का यूद चला है और उसमें कर्ण और अर्जुन आमने सामने है अर्जुन ने कर्ण के रट पर बान मारा तो कर्ण का रट ढाई हांथ पीछे गिरा और जैसे ही ढाई हाथ पीछे गिरा वैसे एक लिश्र के मूंचे निकला वहां कर्ण महां मजा आगिया तो आर्जुन को ये बात हिजम नहीं बही अच्या उनने कहां प्रभू ये कौंसी लिला है आपकी मैंने कर्ण प्रश्वजी शंजा रहे हैं आपके का रख 21 हांग पीछे फेग दिया तब आपने कुछ नहीं कहा और जब गडर मेरे रख को ढ़ाई हांग पीछे ठखे लिया तो आपने कहा कि मज़ा आगया अब देखिए को गीत में कहा है कि मज़ा आ गया जब एकनी बात गीत में आई तो उसी बात को पकड़ कर मैंने अपना गीत बाधा जब अरजुन ने इतनी बात कही तो प्रश्म जी संजा रहे हैं ये तो अरजुन को समझाते हुए कहने लगे कि पार्थ या यो तेरा रख है ये कोई ऐसा वैसा रख नहीं है ये कैसा रख है ये मैं तुम्हें बताता हम सुनिये कहते है करश्म जी कहते है क्या कि शेष पकड़े है पहिया बड़े जोर से योगनिया सब खड़ी है चभू होर से ये जो तेरा रख है तो कोई छोटा मोटा रख नहीं है इसको शेष नाग अंकुष में रख रहे हैं और योगनिया तेरे रख के चारो और पहरा दे रही है इसलिए शेष पकड़े है पहिया बड़े जोर से योगनिया सब खड़ी है चभू होर से उपर बजरंग बली उपर बजरंग बली कई ज生ना लगा हुआ है ये तेरे रध को कमांड के लिए हुए है उपर बजरंग बली था मैं रध की कsectionsी रध पे बैठा स्वाम मैं जो त्वी भुबन पती मैं तुलोग राव स्वामी स्वाम कवर्ष मैं तेरे रत को हां करा हूँ, उपर बजरंग बडी जी, तो तेरे रत कर अंकुष बने बैठे हैं, ऐसा ऐसा तेरा रत है, इसलिए उपर बजरंग बडी, था मेरत की गती, रत पे पैठा स्वयम मैं हूथ की भुवन पती सोचलो वीर वर, सोचलो वीर वर, हम नारायन मोनर, सोचलो वीर वर, हम नारायन मोनर, करण खिर भी डटादो और जुन सुन के ऐसा रख है सुघर वो चलाता है शर यानि कण जो बाण चला रहा है एसा रख है सुघर वो चलाता है शर रख ये पीछे हटा तो मजा गया आए ये पुना आदन श्री नगर निगम बरेली जी अध्यक्ष मिशनपाल सिंग जी और आदन श्री जेपाल सिंग पतेर जी महामत्री जी और पुना भिया भीम जेंजी की और से जीए जबाएगे क्या नगर दराएं सारस थिंग्नवाद है आश्रुवाद की कावना है क्या बात है ये गुप्त दान है हमारे आदन श्री जो दे गए जैए उनकी उर से तक क्या थिंग्नवाद हैं सार्स भिन्दमाद हैं, महा माई आपके भी कुप्त भिन्दारे भरती रहें, आपको सदा सहाई हुए, आए आपके सामने आने हमारे आदने दादा जी दीपाला जी के उसे, आप लोगे ने सुना है हलो, हलो, हलो आप लोग सुन रहे हैं हाँ जी सुन तो रहे है उलर से गीत आया था हाँ बिलकुल आया राज भवन से क्या लेना बवन से क्या लेना जवाब में आप लोगось अनले सुना था हारा पूंप बहुरुआ रुबवन से क्या लेना उफ अनले से एक ही युगमय हामने अटनाज लिकिन लेकिन क्योंकि सामने से साड़ा हो रहा है कि बहुत अधिक लंबा जवाब ना हो और नहीं तो जितने भवन थे दीपाला जी एक दो नौ सो नहीं मेरी पंक्ति लिखी रखी है लाख भवन से क्या ले नहीं लाच्छा ग्रह वाला चलिए आपने उस बात को दोराया है कोई बात की हो माटी डारो चलिए क्योंकि होली की बात थी अव जैसी भी पिचकारी महार भाए जिसने जैसा किया हो आप लोग देख रहे हैं किया है आप कर रहे हैं कि आपने यह किया तो मुझे वह याद आया है आपने ऐसा कर दिया तो मुझे वह याद आ गया हमें लगता है जो हमने पहले कहा था हम उसे निभाने में सबल हो रहे हमने कहा था कि आज बहुत याद आएगा चली अच्छी बात है आपको अपना सब कुछ पुराना याद आ गया मुझे तुम याद आ गया आपने कहा था कि मुझे उल्जल में टालने का प्रयास है कि कभी नया कभी पुराना अब क्या करें भीया राज भी जी ने और नगत निगम ने बुलाया ही ऐसा है कि एक नया एक पुराना तुम सोता है कि हम उसको निवाए दिपाना जी उदर नया है तर पुराना आय तो है दिपाग भईया निवाना बड़ेगा चलिए कित चुप रहा हूं कुछ नाता हूं कित चुप रहा हूं कुछ न कहूं तेरे लिए ये भी सही क्या वाच है दर्द दिल मैं ही सहूं तेरे लिए ये भी सही और तुमी किनारे पे खेलो माजों से और मैं ही दर्या में पहूं तेरे लिए ये भी सही क्या निश्यन दोगर के गाहिए आप अभी पाला जी आपने कट्पिस गाया है अर्जन करान का युद्ध हो रहा है अर्ण पीछे एक की साथ अड़ गया भगवान बोले नहीं और परने मात धाई हाग रहा हट आया आगया तो आगया क्या करें आपने उसको तहां जाता है कि हर आदमी हर समय जोकर नहीं होता हर आदमी हर समय जोकर नहीं होता कि और मज़ना जोकल की अपने जा नहीं होता है और एक बात में आपसे कह दूँँए यह जो सब्द है बहुत अपने में अर्पयर और है हलागी जितना मेने पढ़ा है तो वे उप्रम प्रम को आनन्द आ रहा है आई ये लेकिन क्योंकि आपने जो गाया है तो हमें गाना भी है और वहीं से सुने हैं महावारत से सुने है आपने गाया था से सुफ़कड़े हैं पईया पड़े जोर से योगिनिया थड़ी हैं चहो और से से सुफ़कड़े हैं आपने सोच लो पीरबर हम नारायन पोटर कर फिर भी तटा तो मता से सुफ़कड़े हैं पड़े जोर पीरबर और यहो गो तो सुघर वो चलाता है सर रत जोपी यहां तो मज़ा आ गया अब जबाब सुफ़कड़े जब भगवान को ना भागवान को मज़ा आ गया तो भगवार वारभ से स्ट्वाल वही या युद्ध हो रहा है बीसों पितावें प्रण कर चुके हैं एक प्रण किया भगवान ने कि मैं हत्यार नहीं उठाओगा और दूजा प्रण किया एक भक्त ने कि मैं भगवान तुन से हत्यार उठागे मानुगा बिन नडए यूद्ध में जीत दिल वाओगा और लूना हत्यार को तुमें दिख्वाओगा लेकिन प्रभू ऐसा कीना था ठण है अजब ये ट्रण ऐसा कीना थुम प्रण है अजब आजब ये ट्रण अजब आजब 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 ये ट्रण बगवन आपने प्रण तोड़ा मुझे मज़ा आगया लेकिन क्यों मज़ा आगया वो सुझेगा मुझे पता है कि आप आप क्यों हत्यार ठाकर की चक्त को उठाकर के क्यों भागे बोले भी सम्त Warning jyman बोले भी सम्ति नाजब ये चुछ आजब आज-जब-जब सत्रि से नाच-जब आजब ये लेकिन आपने अपने प्रण दोड़ा मुक ये वो सुझे आ खत्रिस आ जबग ये लित पूराना प्रणकों के वाल इस थक्त के लिए थक्त के लिए तुगड़ा ऐसा कीना थक्तर है अजब आजरर कब तुमने कड़ तोड़ा मजा आ गया और हसके भी समके है भक्तों से नाता फिर तुमने है जोड़ा मजा आ गया प्रणकों से नाता जोड़ा मजा गया लीजिये प्रेयास किया गया है